पारिवारिक जीवन में और कामकाजी जीवन में एक दिन में न जाने कितनी ही बार व्यक्ति को हाँ और ना के साथ में चलना पड़ता है। व्यक्तित्व कितनी गहराई लिए हुए है और भीतर तक स्वयं को लेकर कितनी स्पष्टता लिए हुए है, वो सिर्फ हाँ पर नहीं ना पर भी निर्भर करता है। कोई कार्य सौंपा गया है और कहा गया है इतने समय में पूरा करके दीजिए, व्यक्ति उस समय की स्थिति को और परिस्थिति को टालने के लिए अनचाहे तौर पर ही सही बिना गणनाओं के हाँ बोल दिया करता है कि हाँ साहब कर लेंगे। परंतु थोड़ी ही देर बाद मन के भीतर यह विचार आता है कि वहां पर तो हाँ भर दी, करेंगे कैसे, ना कह देते तो अच्छा होता, कुछ समय की गुंजाइशें सामने होती। ना की ताकत बहुत बड़ी है, परंतु व्यक्ति कितनी मृदुभाषिता के साथ, कितनी स्पष्टता के साथ इस शब्द का इस्तेमाल कर पाता है, ये उस पर ही निर्भर करता है। तो वहीं पर इन दोनों ही शब्दों के मध्य की स्थिति क्या पता के साथ भी आती है, क्या पता हो पाएगा या नहीं। वहीं से व्यक्ति अपने व्यक्तित्व की परिभाषा को बहुत बड़ी नकारात्मकता के साथ में भी जोड़ देने वाला होता है कि क्या भीतर की गणनाएं इतना भी विजुअलाइज नहीं कर सकती कि हो सकता भी है नहीं। किसी को आर्थिक तौर पर मदद करने की तरफ जाना है, हमारी लिमिट के बेसिस क्या है हम जानते हैं, वहां पर हाँ या ना के साथ में चलते हुए हम स्वयं को ही स्पष्टता नहीं देंगे, अगले व्यक्ति को भी स्पष्टता देने वाले होंगे। परंतु वहीं सिर्फ ये कह दिया कि हाँ देख लेंगे, और वहीं से व्यक्ति बहुत बड़ी उलझनों का शिकार होता चला जाता है। इसी वजह से प्रत्येक दिन में हाँ की भी गुंजाइश बहुत बड़ी है और ना की भी गुंजाइश उतनी ही बड़ी है। इन दोनों ही शब्दों के साथ में एक अलग ताकत का सिरा भी जुड़ा है, परंतु जब व्यक्ति अति उत्साह में होता है तो उसको हाँ ही नजर आता है, वहां ना मृदुभाषिता के साथ में रहती ही नहीं है। लेकिन जैसे जैसे जीवन आगे अपनी यात्रा को तय करता है, अनुभव अनुभूतियों के साथ में परिवर्तित होने लगते हैं, कार्य क्षेत्र के साथ में जिम्मेदारियां लगातार साथ में चल रही होती है, तो व्यक्ति को यह भी स्पष्ट होता है कि जिन शब्दों की आवश्यकता है उसमें ना का भी शुमार है। जीवन जितना क्या पता की स्थितियों से बचता है और हाँ या ना के सिरों के साथ में स्पष्ट चलता है, उतना ही हम खुद को सरलता देते चले जाते हैं, बोझिल करने वाले नहीं होते। चार जगह हाँ कह दिया है और अनमने ढंग से हाँ कहा है, आगे उसके परिणाम मालूम है कि शाम तक मना करना पड़ेगा, तो हमने वो 10 से 12 घंटे अगले व्यक्ति को भी अपेक्षाओं के साथ जोड़कर रखा, अपने व्यक्तित्व की परिभाषाओं को भी कहीं ना कहीं परिवर्तित किया, लोगों के मन में हमारे प्रति एक संदेह निकल कर आया, विश्वास की कमी स्वयं के लिए भी रही और अगले व्यक्ति विशेष के लिए भी रही। इसी वजह से इन शब्दों के साथ में अपनी ताकत को जोड़ने की आवश्यकताएं पूर्णतया रहती है। इन सारी चर्चाओं के बाद हम आपके समक्ष 13 JANUARY 2023 का dainik rashifal लेकर उपस्थित हुए हैं। चंद्रमा कन्या राशि स्थान में है। उत्तरा फाल्गुनी नक्षत्री परिधि आधार माघ मास कृष्ण पक्ष चल रहा है और वहीं शुक्रवार रहेगा। dainik rashifal की हम शुरुआत करते हैं मेष राशि के साथ में। सबसे पहले तो यहां कार्य क्षेत्र में जो भी महानुभाव विद्रोह के साथ में उपस्थित हैं उनको स्पष्ट जवाब देने की ओर लेकर चलिएगा। यहां आपके लिए स्वास्थ्य हल्के फुल्के तौर पर कुछ परेशानियों को लेकर आ सकता है। प्रॉपर बेस के मेडिकेशन के साथ में और जो रूटीन अपना कर रखा हुआ है उसके साथ में चलने का प्रयत्न कीजिएगा। ये समय खर्चों की अधिकता के साथ में भी है, उससे भी कैसे स्वयं को संभालते हैं। महीने के मध्य अंतराल की ओर पहुंचते हुए बजट में गड़बड़ नहीं होने पाए, ये ख्याल रखने की जरूरत रहेगी। वहीं जो शत्रु पक्ष लंबे समय से हावी था, छोटी-छोटी बातों के साथ में आपको वैर विरोध दे रहा था, वहां से भी एक स्पष्ट जवाब देने की ताकत रखें। नौकरी पेशा जीवन हो या फिर व्यापारिक जीवन, सुबह भले ही उलझनों के साथ हो, आपके संघर्ष की शिद्दत कहीं ना कहीं शाम तक आपको सफलता के साथ पुनः जोड़ने वाली हो सकती है, परंतु इस पूरे ही दिवस में अनुशासन की माला को अपने साथ में पिरोकर जरूर आप रखने वाले रहें। वहीं वृषभ राशि, कामकाजी जीवन में उत्साह बना हुआ है। स्टॉक मार्केट के साथ में किसी भी तरीके के इन्वेस्टमेंट की ओर जाना चाहते हैं, सुबह 9:30 बजे से लेकर 11:30 बजे तक का समय आपके लिए अति उत्तम है। यात्राएं यहां लाभ के सिरों को आपके लिए जोड़ती हुई चली जाएंगी। ये ही वो अंतराल है जहां आपका वक्ता कौशल देखते ही बनता है। आध्यात्मिक अनुभूति जो मन के भीतर है वो निरंतर आनंद के प्रवाह को स्थापित करने वाली होगी। और इसी समय के क्रम के साथ में इस बात को भी बारंबार स्वयं के लिए दोहराइएगा कि सर्वांगीण लाभ के सिरों में यहां वृद्धि के प्रतिमान बने हुए हैं, उसमें दूर दूर तक भी किसी भी सिरे की बाधा उपस्थित नहीं है। और ये भी स्पष्ट है कि यहां विद्यार्थी वर्ग अपने लिए एकाग्रता को बेहद शानदार तरीके से महसूस करने वाले रहेंगे। इसी वजह से विजय की आधारशिला आज आपके शैक्षणिक जीवन के साथ में स्थापित होने वाली हो सकती है। मिथुन राशि, मन के भीतर की घबराहटें कामकाज से आपको विरक्त और दूर करने वाली हो सकती है। इसी वजह से सबसे पहले घबराहट की जड़ तक पहुंचकर समाधान को खोजने का प्रयत्न किया जाए। फ्लेक्सिबिलिटी की अप्रोच को अपने साथ में अपनाकर चलने का पूरा पूरा प्रयास आप कीजिएगा। ये भी याद रखे जाने की आवश्यकता है कि हृदय संबंधी रोग जो लंबे समय से परेशान कर रहे थे, वहां से अब आपको खुद के लिए ट्रीटमेंट के बेसिस को अपनाकर चलना चाहिए। दोस्तों पर और भाइयों पर किसी भी कामकाज में बहुत अधिक भरोसा करने से बचें, या कोई भी निकटवर्ती व्यक्ति है जिसके साथ में हम बारंबार भरोसा करते हैं और वहीं से 50% तौर पर वो भरोसा टूटता भी है। तो आज निर्णायक कार्यों में अपने प्रेजेंस की रिक्वायरमेंट रहेगी। हालांकि किसी भी इंटरव्यू की तरफ आप जा रहे हैं, वहां अटमोस्ट पॉजिटिव मेजर्स आपके साथ में बने हुए, ये ताकत की आभा निरंतर तौर पर आपके साथ में गतिमान है। वहीं कर्क राशि, किसी भी इंटरव्यू की अप्रोच सामने निकल कर आती है, अपनी पूरी ही ऊर्जा के साथ में उस और स्वयं को संलग्न करने का प्रयास कीजिएगा। एडामेंट होने से बचें। भाग्य का सहयोग आपके साथ में यहां पर मौजूद है। वहीं विद्यार्थी वर्ग के लिए नए सिरे आज सामने निकल कर आ सकते हैं। फैसिनेशन से यहां बचे जाने की आवश्यकता रहेंगी। सुबह सुबह का समय अंतराल जो पूजा उपासना के साथ चलता है, उसमें ध्यान की प्रक्रियाओं को जोड़कर मन के भीतर के जो भी दुराव हैं उनसे मुक्त होने की आवश्यकता है। टेक्सटाइल संबंधी कामकाज में यहां आपको कंटिन्यूअस नोट पर पॉजिटिविटी के साथ में चलने की रिक्वायरमेंट है। ये ही वो अंतराल है जो भावुकता में गलत निर्णय की तरफ आपको लेकर जा सकता है। वहां से पूर्णतया स्वयं को संभालने का प्रयत्न आप करने वाले रहें। किसी भी रिलेशन के साथ में चल रहे हैं तो यहां जो बातें कॉन्ट्राडिक्शंस लेकर आती है, जो बातें विवादों की जन्मदाता है, उसको आज के विषय के आधार में चर्चाओं में लेकर आने से आप निरंतर बचिएगा। वहीं सूर्य प्रधान सिंह राशि के जातकों के लिए धनागमन की स्थितियों में वृद्धि है और रिसर्च संबंधी कामकाज में बेटरमेंट के प्रोस्पेक्ट आपके लिए बने रहने वाले होंगे। यही वो अंतराल है जो सोच में रुग्णता देने वाला हो सकता है। इसी समय की प्रक्रियाओं के साथ में जो आध्यात्मिक प्रगति है वो भी आपके साथ में मौजूद रहने वाली होगी। यहाँ प्रबंधन संबंधी कामकाज में भागदौड़ के सिरे जरूर उपस्थित हैं, परंतु आपके नाम की श्रेष्ठता वहीं से एक अलग अनुगूंज को प्राप्त करती हुई प्रतीत होती है। मेटल संबंधी कामकाज हो या भूमि संबंधित कामकाज, इन दोनों ही क्षेत्रों के साथ में अब आपको कहीं पर भी रुकने और थकने की गुंजाइश दूर दूर तक भी नहीं है। सूर्य प्रधान राशि के जातकों को चाहिए कि आप यहां एकांत में कुछ समय जरूर बिताने वाले रहें।
कन्या राशि, आत्मविश्वास में वृद्धि है। किसी भी निर्णायक कार्य की ओर अब जाना चाहते हैं तो रुकने और थकने की गुंजाइश दूर दूर तक भी नहीं है। आपके लिए यहां गृहस्थ पक्ष का, माता पिता का सहयोग बना रहेगा। करियर में कोई भी टर्निंग पॉइंट सामने आ रहा है, हम कैसे खुद को स्थिर करके आगे बढ़ाते हैं, ये प्रतिमान, ये स्पष्टता अपने मन के भीतर स्थापित करके रखें। और वहीं पर जो उलझने बनी हुई थी उनको इग्नोर करने के बजाय सबसे पहले उनको ही थामना है और स्वयं के लिए स्पष्ट तौर के ऊपर समाधान की रंगत को लेकर आना है। ये एक स्पष्टता मन के भीतर मौजूद रहे तो अति उत्तम है। इस बात को बारंबार याद रखिएगा कि जो कार्य हाथ में ले लिए हैं अब उसमें भटकाव की किसी भी श्रेणी को अपने लिए देखने वाले नहीं होंगे। पूरी ही ऊर्जा के साथ में अपने कामकाज की ओर चलने का प्रयत्न करते चले जाएंगे। ये भी एक बात बारंबार खुद को याद दिलाइएगा। वही तुला राशि, खर्चों पर आज नियंत्रण रखने की व्यापारिक जीवन में आवश्यकता है। किसी भी व्यक्ति विशेष की वजह से लीकेज लगातार चल रहा था, वहां से भी स्थितियों को संभालें। एक्सपोर्ट संबंधी कामकाज और विदेश संबंधी कार्यों में जल्दबाजी आज दिखाने से बचिएगा। शेयर मार्केट संबंधी कामकाज में निवेश में बहुत अधिक संभला जाए। किसी व्यक्ति विशेष से रुपए पैसे की स्थितियों को लेकर कहीं पर भी निवेश की प्रक्रियाओं में जोड़ना आज सही नहीं है, ये याद रखिएगा। जो फाइनेंशियल बर्डन्स बने हुए थे और जिस व्यक्ति विशेष की वजह से बने हुए थे उससे बातचीत करना या वो व्यक्ति अभी मांग के साथ में है तो उसको स्पष्ट जवाब देना, ये दोनों ही प्रक्रियाओं की आवश्यकता आज है। जो भीतर के शत्रु हैं, आलस्य, संशय, भय, वो हावी रह सकते हैं। उनसे संभलने का प्रयत्न पूर्णकालिक तौर के ऊपर आप करते चले जाइएगा। रिसर्च संबंधी कामकाज में बेटरमेंट के प्रोस्पेक्ट आपके साथ में बने रहेंगे। तो वहीं भूमि संबंधित काम में आप स्वयं को जल्दबाजी के साथ किसी भी सिरे में जोड़कर चलने का प्रयत्न जरूर करने वाले हों। भाग्य का सहयोग उस स्तर पर नहीं है जैसा आप चाहते हैं, इसी वजह से स्वयं को उस भरोसे किसी भी कार्य में जोड़ने से बचने का प्रयत्न जरूर करें। मंगल प्रधान वृश्चिक राशि के जातकों के लिए आज ऊर्जा की आभा देखते ही बनती है। जो कार्य लंबे समय बाद आपने हाथ में लिए हैं उसमें और अधिक ताकत और शिद्दत के साथ में चलने का प्रयत्न करें। विद्यार्थी वर्ग यहां एकाग्रता के साथ में जीवन को देखने वाला होगा, तो वहीं पर व्यापारिक जीवन में आकस्मिक लाभ से आज इनकार नहीं कर सकते। कार्य क्षेत्र में अपनी प्रेजेंस को जिस लेवल पर आप एस्टेब्लिश करके रखेंगे उतने ही बेटरमेंट खुद के लिए यहां आपको मिलते चले जाएंगे। और वहीं आज के दिवस में जो नीज और एल्बोज को रिलेट करते हुए पेन होते हैं, आर्थराइटिस जैसे अप्रोच में जो पेन होते हैं, उसको लेकर कैसे संभलेंगे, किस तरह अपने प्रॉपर बेस के मेडिकेशन के साथ और पूजा उपासनाओं के साथ में चल रहे हैं, इस एक प्रखरता को अपने साथ आप स्थापित जरूर करने वाले रहें। वहीं धनु राशि, नौकरी पेशा जीवन में कोई भी नया अवसर सामने प्रतिध्वनित होता है तो वहां पूरे तरीके से अपने जुड़ाव की स्थितियों को रखें। आपकी प्रेजेंस से कहीं किसी व्यक्ति विशेष को लाभ मिल सकता है तो वहां पर भी अपनी जिम्मेदारियों को समझने का प्रयत्न कीजिएगा। ये वो समय है जहां पर कुछ लोगों के द्वारा दिए गए धोखे सामने आ सकते हैं, उसी के अप्रोच की भी क्लैरिटी बनाकर रखें। ये याद रखें कि जो भूमि संबंधित कामकाज है या फिर निवेश की प्रक्रियाएं हैं, लोगों की सलाह के साथ चलने के बजाय स्वयं के भीतर के मंथन को यहां आप जगह देकर चलने का प्रयत्न कीजिएगा। मेडिकल और टेक्निकल फील्ड के साथ में आपके लिए डेवलपमेंट के मेजर्स कंटिन्यूअस नोट पर बने रहने वाले होंगे और वहीं ऑटोमोबाइल और मैन्युफैक्चरिंग संबंधी कामकाज में आपके लिए बेटरमेंट की अप्रोच कंटिन्यूअस नोट के ऊपर बनी हुई है, उसमें दुविधा दूर दूर तक भी नहीं है। मकर राशि, अटके हुए रुपए और पैसे में पुनः वृद्धि के संकेत आपके लिए स्पष्ट तौर पर यहां पर प्राप्त हो रहे हैं। वहीं पर भाग्य का सहयोग आपके साथ में बहुत अच्छे से गतिमान है। आध्यात्मिक स्तरों में वृद्धि जो यहां बनी हुई है आपको और अधिक श्रेष्ठता देकर आगे बढ़ती चली जाएगी। जो कार्य विदेश संबंधी स्थितियों के साथ में होते हैं उसमें किसी व्यक्ति विशेष की प्रेजेंस के साथ में कार्य पूरा हो सकता है, तो फिर गफलतों में स्वयं को उलझाने से आप बचिएगा। इस अंतराल के साथ में आप मैन्युफैक्चरिंग संबंधी कामकाज और टेक्निकल फ्रेम को रिलेट करते हुए किसी भी अप्रोच के साथ में अपनी ऊर्जा को जितना अच्छे से आगे बढ़ाएंगे उतने और सुलभ और सुगम परिणाम आप लेकर आने वाले हो सकते हैं। इसी समय की स्थिति के साथ में सर्वांगीण लाभ की स्थितियों में वृद्धि बहुत अच्छे से बनी हुई है और वहीं पर गृहस्थ पक्ष के साथ में संवाद कौशल स्थापित करके आगे बढ़ने का प्रयत्न आप जरूर करने वाले रहें। वहीं शनिदेव की मूल त्रिकोण कुंभ राशि रिसर्च संबंधी कामकाज में बेटरमेंट है। वहीं वाणी संबंधित कार्यों में जितना धैर्य के साथ में आप चलेंगे उतनी ही बेहतरी स्वयं को आप देते चले जाएंगे। इसी क्रम के साथ में ये याद रखिएगा कि स्वास्थ्य को लेकर भी सावधानी बरतें। वाहन चलाते समय अत्यधिक तौर के ऊपर सजग रहें। किसी लंबी दूरी की यात्रा की तरफ जाना है तो वाहन को जो चेक करना होता है प्रॉपर बेसिस पर, वो भी एक फ्रेम अपने साथ में एस्टेब्लिश कर लिया जाए तो अति उत्तम है। ये याद रखिएगा बारंबार कि यहां पर आपको सुबह सुबह के अंतराल में जो स्ट्रक्चर्ड बेसिस के ऊपर खुद के लिए पूरे ही दिवस की स्ट्रेटजी बनानी होती है वो बनाकर चलें। कोई भी मीटिंग है फैक्ट को कैरी करें, वहीं जो महत्वपूर्ण फाइल्स आदि हैं उनको एक बार चेक कर लिया जाए। कई बार व्यक्ति छोटी छोटी गलतियों की वजह से हंसी का पात्र बन जाता है। ऐसी स्थितियों से आज दूरी रखने का प्रयत्न जरूर कीजिएगा, ये एक प्रमुख निवेदन है। मीन राशि, व्यापारिक जीवन में नई उम्मीदें आपके साथ में जुड़ती चली जा रही है। वहीं जो हितों के टकराव किसी व्यक्ति विशेष के साथ बने हुए थे उनसे भी एक समझाइश के साथ में स्वयं को लेकर चलने का प्रयत्न कीजिएगा। फ्लेक्सिबिलिटी के अप्रोच को भरपूर सिरे के साथ में अपना कर रखना आपके लिए बेहतर क्रम कहा जाएगा। आकस्मिक धन लाभ के सिरों से हम बिल्कुल भी इनकार यहाँ पर नहीं कर रहे हैं, परंतु निवेश की प्रक्रियाओं में आज सावधानी बरतें। इस दिवस को जितना हम खुद के लिए प्रिसाइज नोट पर लेकर चलेंगे कि इस समय ये कार्य करना है, वेग बिल्कुल भी नहीं है, एक स्पेसिफिक क्लैरिटी है, वहीं से आप जीवन को एक नव आभा देते चले जाएंगे। और वहीं ये बात बारंबार दोहराइएगा कि जो कार्य अटके हुए थे वहां पुनः एक बार प्रयास किया जाए, चेष्टाओं के साथ में खुद को बल दिया जाए और यही कहा जाए कि नहीं, विजय की आभा अपने साथ में रहेगी। वहीं से व्यक्ति एक अलग स्पष्टता स्वयं के लिए निरूपित करता चला जाता है। तो ये था तेरह JANUARY 2023 का dainik rashifal। हम ऐसी ही चर्चाओं के साथ निरंतर उपस्थित होते रहेंगे। धन्यवाद एवं कोटिशः आभार।